प्रियंक चूपड़ा और काट्रीना के अफ में से कोई एक या फिल्म के लीड हिरोईन के तौर पर फाइनल हो सकती है इसके बाद खुद राकेश रोशन ने क्रिश फोर की स्टार कास्ट को लेकर एक खोलासा किया डिरेक्टर प्रिडूसर राकेश रोशन ने बताया कि क्रिश में प्रियंका चूपड़ा के साथ काम करना काफी मज़दार रहा उन्होंने confirm किया कि प्रियंका क्रिश 4 में भी जरूर होंगी हाला कि उन्होंने ये भी कहा कि अभी मैं ये नहीं कह सकता हूँ कि फिल्म में उनका रोल कितना लंबा होगा राकेश रोशन पहले कि प्रियंका को याद करते हुए कहते हैं जब वो प्रियंका के साथ क्रिश में काम कर रहे थे तब उन्हें नहीं लगा था कि वो इंटरनाशनल स्टार बन जाएंगी लेकिन उन्हें ये ज़रूर लगा था कि बॉलिवूड की नंबर वन हिरोईन हमेशा बन सकती है बता देंगे हाली में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश 4 को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या पिर वो एक साथ दो स्क्रिट पर काम कर रहे हैं जिनमें से एक होगी क्रिश 4 दूसरी क्रिश 5 माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ में ही होगी और इसे एक साल के गैप रिलीस किया जाएगा यानि 2020 और 2021 मेरतिक रोशन के क्रिश के धमाके होना पका है बता जा रहा है कि ये फिल्म अब तक की सबसे बड़ी आक्शन फिल्म होगी